Hello my friends, आज जो मैं वीडियो बना रही हूं, उसमें ये वली दो कलर की मैं wool यूज़ कर रही हूं, ये regular wool है, जिसके साथ हम sweater बनाते हैं, और उसमें मैं ये straw यूज़ कर रही हूं, ये वली, और ये sequels यूज़ होंगे, ये आप इसकी जगह पर कुछ भी और यूज़ कर सकते है उसके लिए मुझे ये size चाहिए, तो इस वज़ा से मैंने ये इस तरह से ये वली चीज़े इसमें add की है, और center से क्योंकि मुझे थोड़ा सा मोटा चाहिए, थोड़ा सा fluffy चाहिए, इस वज़ा से मैंने center में ये वली straws लिए, क्योंकि ये इस तरह से slender shape में होते हैं, तो center में वह बहुत खुबसरा सी चीज़ बन जाती है फिर, ये रेखें, अब हम इसे scotch tape ते साथ यूँ इसको bind कर लेए, और हम इस side पर भी लगा लेंगे, इस तरह से हमें ये hold करना असान होगा और इसे handle करना बहुत easy हो जाएगा, अब हम इतना ये end छोड़ेंगे इसका, 4 time हमने इसको new turn किया है तो इस तरह सिख्या ये वाला 1,2,3,4,5 time है ये, ठीक है, ये 1,2,3,4,5 हो गया, अब सेम उसी color का हमने ये देखें thread लिया है, अब हम जिस side पर ये हमने छोड़ा है इसे उस side से हम पहले उस end से इसको जोड़ेंगे, उसके लिए हम इसको इस side पर ऐसे कर लेंगे, ऐसे और ये इदर, ताके इसके ends जो है वह से हम secure कर सकें अचीकरा से, अब यहां से हमने needle pass किये, और ये इस लूपने से हमने यूँ गजारी, कि रचल आज कर दिनका से आम श ते ङसे इसे, अबस्ट, मैं हम मैं हम से कॅबटे हम इस सरा रहाँ एंचिछेंगे, का सबस्ट, मैं हम helpsciका चले ही हमें इसे, जने हम प्यूओे हमें ऊशाइदेंगें, और यहां एंड पे हम इसके नॉट लगा देंगे अब हम इस एंड से यह वाला जी साइड है इसके हम यह यहां सेंटर वाली में से पास करेंगे नीडल अब हम यह एक बीड लेंगे और यहां पे इसके नॉट लगा देंगे अब यहां से अरां से स्लाइटली हम इसे यू नकाल लेंगे यह देखेंगे इस तरह के हम एट बनाएंगे और से इसी तरह से हम इसे छोड़ देंगे ऐसे आसरा से अरा देखेंगे से तरह से वाल देखेंगे से अरां वाल प्या-साइब भ्या-से इसके भी ईखेंगे खर यहां रखेंगे उन्हादली है आसरा से चाह्ड़ीजंगे यह इसी तरह से मैंने यह भी बना के रखे हो रही हैं अब हम यह जो 5 हैं इनकी यहां से हम यह देखें यह वाला धागा इतना अपनी तर छोड़ना है अब इस लूप में से इसे हमने यहां से ऐसे एंटर किया यह दसे उसे इसे हम्ति हैं इस तरह से आपने से सक्यूर कर लेना है यह हमने वह 5 लिए है तो यह हम जो है वह 8 कर लेते हैं अब हमने इतना डिस्टेस रखना है कि यह यहां पर ऐसे फिटा है तो उसके लिए हमें थोड़ा इसे छोड़ के लेना पड़ेगा नहां पर में दोड़ सक्राइब जाओर बिए में र59 अज़ाओ से छोड़ेगा झाल वह हमने वां से सक्कार जाग जाओ झाल शब खिया तो फ्योची तो खिसा स्वेको । यह हमने इतना प्रूश्यार में तो यह जो अज़ाएं झाल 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 आप यह इसी तरह से हमने यह देखें यह बना लिए इसे आप जैसे कैप स्क्यूपर वो होता है वो भी आप बना सकते हैं जैसे पॉम-पॉम लगा होता है उसकी जगह पर यह लगाएं अब हम इसे साइड़ा से यूँ मजीद इसको स्क्यूर करेंगे इस थरा से और जब हम इसे लगाएंगे स्टिश्च करेंगे किसी चीज़ के ऊपर तो यह मजीद हम इसको टाइट करेंगे पर आप आप इसको और यूँ इस तरह से भी टर्म दे सकते हैं ऐसे टाइट करने के लिए या आप इसको स्टिच भी कर सकते हैं अभी मैं आप लोग को स्टिच करके दखाते हैं यह बहुत खुबसुरत बनता है आप इसे किसी भी चीज़ के पर बना सकते हैं अब हम इसे यहां से काट लेंगे जो एक्स्ट्रा है यूँ इस तरह से से कट कर देंगे और इसे हम इसके उपर यूँ जो भी चीज आपने करने हैं इसके उपर स्टिच कर देंगे अब यह सेंटर में हमने पर लगा देंगे इसे हैं इसके रहे में इसके पर देंगे इसी तरह से आप अगर चाहें तो इसको भी स्टिच कर सकते हैं, अगर नहीं चाहें तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं, तो यह देखें किसकतर खुबसुरत और 3D बिलकुर लुक दे रहा है, कितना प्यारा यह बन गए, आप कहीं भी इसको यूज कर सकते हैं, किसी भी जगा पी जो आपके पीछे जो लटकन से होते हैं, वो उसके तौर पे भी यूज कर सकते हैं, अपने बाजों के उपर बहुत खुबसुरत कटाओ बना के उसके उपर लगा सकते हैं, इससे अपने दुपटों के उपर लगाएं बहुत अच्छा लगेगा, ट्रॉजर के उपर हर ची पेज को लाइक करें, थैंक यू